यूक्रेन को लेकर रूस और अमरीका समेत नेटो देशों में जंग के मंडराते काले बादलों के बीच चीन ने बड़ा खेल कर दिया है दक्षिनी चीन सागर में चल ले तनाव के बीच चीन के विदेश मंतरी वांगी ने इस पुरेववाद में खुलकर रूस का समर्थन किया है वांगी ने जोर देकर काय की अमरीका को रूस के वैदानिक सुरक्षा चिनताओ को गंबिरता के साथ लेना चाहिए माना जाराय की चीन ने इस मोके को भुनाते हुए रूस की सानुभूती हासिल करने कोशिस की है उधर ड्रेगन के इस दाओ से भरत की टेंसन भी बढ़ गई है चीनी विदेश मंतरी वांगी ने अमरीका और नेटो देशो पर निशाना साधते हुए काय की सेन ने बलोक को मजबूत करके या उसे विस्तारित करके छित्रिय सुरक्षा की गारंटी नहीं दी जा सकती है वांगी ने अमरीकी विदेश मंतरी एंटीनी बिलिकेन के साथ बातचीत के बाद यह ब्यान दिया है माना जारा की वांगी ने यह ब्यान रूसी राष्ट पती वलादिमीर पुतिन को खुस करने के लिए दिया है इससे पहले पुतिन ने काया था की युक्रेन को नाटो का समर्थन रूस की सुरक्षा के लिए खत्रा है रूस के युक्रेन सीमा पर एक लांक सैनिकों को जमा करने के बाद अब तक चीन ने चुपी साद रखी थी और वै इतना ही कह रहा था की दोनों पक्स बातचीत के जरिये विवाद का समधान करे चीनी विदेश मंत्री के इस ब्यान के बाद अब यह साप हो गया है की इस बीच रूस ने काया की युक्रेन संकट को हल करने के लिए रूस की मुख्य मांगों पर अमरिका के इंकार से आसा वाद के लिए बहुत कम गुंजायस बचती है साथी काय की बाच्ची तभी भी मुम्किन है रूस ने युक्रेन की शीमा के पास एक लाक्स्या दिक्सैनिकों का जमावड़ा कर रखा है जिससे इस छित्र में युद के आसंका तेज हो गई है रूस ने लगतार इस बात से इंकार किया है कि वे हमली की योजना बना रहा है लेकिन अमरिका और उसके नेटों से योग्यों का मानना है कि रूस युद की तरप बढ़ रहा है और इसके लिए वे तयारी कर रहा है रूस ने कई मांगे रखी है जिसके बारे में उसका कहना है इससे यूरोप में सुरक्षा की स्थिति में सुधार होगा जैसा की अपेक सित्था अमरीका और पस्ची में गट बंदन ने बुद्वार को मास्कों के मुख्य बिंदो पर किसी भी तरह किरियात को द्रड़ता से खारीज कर दिया अमरीका ने यूकरेन को नेटों में सामिल होने से इस्थाई रूप से पर्ति बंदित करने से इंकार कर दिया और कहा कि पूर्वी यूरोप में सैनिको और सैन्य उपकरणों की संबद तैनादी के मुद्दे पर कोई वारता नहीं होगी हालकि तनाव गटाने के मकसद से अमरीका ने उन्चेत्रों की रूप रेखा तैयार की है जहां रूस की कुछ चिन्ताओं का समधान किया जा सकता है माना जा रहा कि रूस और चीन की बड़ती नजदी की भारत के लिए चिन्ता का सबब बन सकती है भारत का चीन के साथ सीमा बाद चल रहा है और दोनों और से मिलकर करीब एक लाँक सैनिक शीमा पर तैनाथ है वहीं भारत चीन से निपटने के लिए बड़े पैमाने पर रूस से अत्यार खरीद रहा है भारते सेना के करीब 60 फिजदी हत्यार रूसी मूल के हैं रूसी समर्थन के बिना भारते सेनगे पंगू होने का खत्रा पैदा हो सकता है इसी खत्रे को देखते हुए भारते विदेश सचिव ने पिछले दिनों अमरीकी उपविदेश मंत्री वेंडी सर्मन से बात की थी भारत ने युक्रेन रूस विवाद में अभी तक कोई आधिकारिक ब्यांजारी नहीं किया है लेकिन पूरे घटनकरम पर नज़दी किसे नजर बनाये हुए है आधिकारियों का कहना है कि दोनों ही पक्सों में भारत के रणनितिक भागिदार सामिल है ऐसे में एक भी गलत कदम पहले से जटिल चल रहे, कूड़नितिक रिष्टों को संकट में डाल सकता है भारत को रूस के सक्ति प्रदर्शन पर चिंता तो जरूर है लेकिन वे मास्कों के साथ अपने संम्मदों को संकट में नहीं डाल सकता है चीन के साथ चले तनाव में अमरीका भी भरत की पुरी मदद कर रहा है ऐसे में उसके साथ रिष्ट भी एम है भरत को ये भी डर है कि अगर रूस पर और ज़्यादा परतिबंद लगते हैं तो वे चीन के और ज़्यादा करीब चला जाएगा इशिक साथ अनुमती दोस्तो जए हिंद वंद मात्रम